नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी Govt Jobs UP के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप सभी को मालूम ही होगा <clears throat> कि UPSSSC अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने पीईटी परीक्षा मतलब PRELIMINARY EXAMINATION TEST कराने की जो है व्यवस्था को लागू करने का जो है निर्णय लिया है। अभी कितनी कारगर होगी, इससे भर्तियों में कितनी तेज़ी आएगी, ये तो अभी नहीं कोई बता सकता, लेकिन ये एक नया प्रयोग है जो कोई आयोग ने अभी तक उत्तर प्रदेश में किसी आयोग ने अभी तक नहीं किया है। हाँ, टीचर भर्ती में टीईटी वगैरह परीक्षाएँ होती हैं, क्योंकि वहाँ पर एक सेम लेवल की परीक्षा है, टीचर की ही भर्ती होनी है, तो इसलिए वहाँ पे ये ठीक, ये सारी चीज़ें ठीक लगती हैं। लेकिन अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जो कि तमाम तरह के और तमाम प्रकार की पदों पर भर्तियाँ करता है, तो वहाँ पे पीईटी को लागू कर कर थोड़ा सा ये कुछ मुश्किल भी होने वाला है और ये थोड़ा सा एक लंबा प्रोसीजर भी हो जाएगा कि अभी तक क्या है कि हर पेपर में अगर चाहे जैसे जूनियर असिस्टेंट की बात कर लें या स्टेनोग्राफर की बात कर लें या असिस्टेंट अकाउंटेंट की बात कर लें या वीडीओ की बात कर लें, ग्राम विकास अधिकारी की बात कर लें, लेखपाल की बात कर लें, तो वहाँ पे इन सबों में क्या है कि सबकी एक तो क्वालिफिकेशन अलग-अलग है। अब जैसे जूनियर असिस्टेंट में टाइपिंग भी माँगता है, स्टे-, शॉर्ट स्टेनोग्राफर में शॉर्ट हैंड वगैरह माँगता है, वीडियो VPO में भाग दौड़ भी माँगता है, और सबके एक ही पेपर होते हैं और उसके बाद उसका जो है स्किल टेस्ट होता है और रिजल्ट आ जाता है और इंटरव्यू तो ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे क्या है दोस्तों, पीईटी लागू होने के बाद क्या है कि साल में अधीनस्थ सेवा चयन आयोग दो बार पीईटी परीक्षा कराएगा, मतलब छः छः महीने पे दो बार पीईटी परीक्षा कराएगा, PRELIMINARY, PRELIMINARY EXAMINATION TEST या प्री-, PRELIMINARY ELIGIBILITY TEST जो भी वो कह रहे हैं उसको। तो उससे क्या है कि UPSSSC की भर्तियों में जितने भी लोग शामिल होने वाले हैं वो सभी, अब वो सभी शामिल होंगे। मतलब ये है कि जो लोअर पीसीएस की तैयारी कर रहा है UPSSSC की वो भी शामिल होंगे, और जो जूनियर असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर और वीडियो VPO लेखपाल इन सब की तैयारी कर रहा है वो भी शामिल होंगे। तो यहाँ पे दोस्तों क्या है कि कंपटीशन जो है, जो पीईटी का लेवल है वो अपने आप बढ़ जाएगा। वो, अ, फिर UPSSSC क्या करेगा, पीईटी में जो आपने, जो आपके नंबर आएँगे तो वो परसेंटाइल वाला मामला कि जिसके सबसे ज़्यादा नंबर आए, जैसे 100 नंबर का पेपर हुआ तो 90 नंबर जिसके आए, मान लीजिए 90 नंबर सबसे ज़्यादा आए तो 90 नंबर वाले को 100 परसेंटाइल मान लिया और उसी के हिसाब से आपके नीचे परसेंटाइल डिसाइड कर दिए। तो वो अब वो क्या करेंगे कि जैसे कोई विज्ञापन निकालेंगे तो उसमें मेंस, अगर मेंस एग्ज़ाम कराएँगे तो मेंस एग्ज़ाम में क्या है कि जो पीईटी पेपर हुआ होगा उसके परसेंटाइल के हिसाब से, मतलब, अ, 15 गुना लोगों को बुला लेंगे या 20 गुना लोगों को बुला लेंगे उसके पद के हिसाब से। मतलब अगर 100 पद निकालें और 100 पद पे अगर उसको 500 लोगों को बुलाना है तो उनमें जो परसेंटाइल जो पीईटी वाला उसके ऊपर के 500 लोग को बुला लेंगे।
अब उनमें ऊपर में पाँच लोग में क्या है, मान लीजिए जूनियर असिस्टेंट का पेपर है, तो उनमें ऊपर में पाँचों लोगों में क्या होगा कि भाई उनको हो सकता है कि वो सारे लोग टाइपिंग <coughs> ना जानते हों, उनके पास ट्रिपल सी ना हो। तो ये ये सारा जो है इसमें, इस प्रक्रिया में ये थोड़ा यूपी ट्रिपल एस सी को तय करना पड़ेगा कि वो किस तरह से इसमें आगे बढ़ेंगे। नोटिस भी देख लेते हैं जो अधीन सेवा चयन जारी की थी जो है। तो ये दोस्तों जो प्रेस रिलीज़ जारी की थी जो इसमें नो योर कैंडिडेट जो है परीक्षा प्रणाली अपनाने के लिए जो है आ, ये शुरू कर रहा है आयोग। तो नो योर कैंडिडेट ये परीक्षा प्रणाली अपनाएगा आयोग और सभी तृतीय श्रेणी सभी ग्रुप सी के पदों पर जो है ये प्रक्रिया अपनाई जाएगी। और इसमें अब क्या है कि जो है चयन प्रक्रिया को त्वरित करने हेतु द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली अपनाए जाने का निर्णय लिया गया। आवेदन प्रक्रिया भी आपकी नई होगी। इसमें क्या है आपको जो है मतलब बार बार आवेदन करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। वर्तमान व्यवस्था में आयोग द्वारा जब कोई विज्ञापन निर्गत किया जाए तो उसी समय उस विज्ञापन उपलब्ध कराई जाए। यदि अभ्यर्थी उस परीक्षा में असफल होने पर किसी अन्य आवेदन तो उसे नए सिरे से। अब इसमें क्या है दोस्तों, आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन ही करवाना रहेगा। मतलब वन टाइम रजिस्ट्रेशन आप कराएंगे और वो भी कैसे होगा, आप आधार कार्ड संख्या के साथ लिंक होने पर जो है आपका मतलब आधार से लिंक जिसमें नाम आदि संशोधन नहीं किया जा सकेगा जो है। तो, तो ये भी बात है दोस्तों, वन टाइम रजिस्ट्रेशन में आपको जो है एक बार जो आप रजिस्ट्रेशन करा देंगे उसमें कोई भी संशोधन नहीं किया जा सकेगा। अपने मूलभूत विवरण यथा नाम, पिता का नाम, जाति, जन्मतिथि, श्रेणी आदि को संशोधित नहीं किया जा सकेगा। ये भी है कि आपको बहुत अच्छे से जो है उसको करना पड़ेगा। आयोग द्वारा उच्चतर शैक्षिक अर्हता प्राप्त कर लेने पर उस, उस अपनी यूज़र प्रोफाइल को तदनुसार अद्यतित किया जा सकेगा। मतलब आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन अपनी बदल सकते हैं कि आपने ग्रेजुएशन किया फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया वगैरह वगैरह। ये अब आप आपको यहाँ डिजी लॉकर की भी सुविधा आवेदक द्वारा अपलोड किए जाने वाले सभी उसके डिजिटल ई लॉकर में उपलब्ध रहेंगे, वो आयोग तो उन्हें देखा और डाउनलोड किया जा सकेगा। आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे वो सब आयोग के डिजी लॉकर में भी रहेंगे। ये सारी नई चीज़ें जो आयोग कर रहा है। आवेदक द्वारा अपलोड किए गए प्रमाण पत्रों के यथासंभव संबंधित शैक्षणिक बोर्ड अथवा online electronic online e verification. तो ये भी दोस्तों एक चीज़ है कि जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड उनका ऑनलाइन ई वेरिफिकेशन किया जा सकता है। तो इससे क्या है कि जो है धांधली जो है वो रुकेगी। कई लोग कुछ फर्जी फर्जी डॉक्यूमेंट लगा देते हैं जो है। अब जिन प्रमाण पत्रों का ऑनलाइन सत्यापन संभव नहीं हो पाएगा उनका भौतिक सत्यापन किया जाएगा, है। तो ये चीज़ें हैं। ये अब द्वितीय परीक्षा प्रणाली देखिए क्या है कि आपका ये प्रारंभिक आयोग प्रथम स्तर पर विभिन्न विभागों के अधीनस्थ सभी प्रकार के तृतीय, देखिए यहाँ पे लिखा है अधीनस्थ सभी प्रकार के पदों हेतु PRELIMINARY ELIGIBILITY TEST PET कह रहे हैं, PRELIMINARY ELIGIBILITY TEST आयोग किया जाएगा। अब इसमें देखिए ये भी है दोस्तों कि ये कह रहे हैं सीमित संख्या के पदों के लिए भी आयोजित की जाने परीक्षाओं में भी आवेदकों की संख्या अत्यधिक, मतलब जहाँ पे अत्यधिक संख्या होती है आवेदकों की वहाँ पे PRELIMINARY ELIGIBILITY TEST तय। दूसरा, द्वितीय स्तर पर केवल प्रारंभिक परीक्षा के आधार पर शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों तो मुख्य परीक्षा, कौशल परीक्षा व शारीरिक परीक्षा आदि का आयोजन। मैंने आपको बताया ना, देखिए मेन एग्ज़ाम होगा, वही रिटन एग्ज़ाम। अब स्किल टेस्ट देखिए लेंगे, स्किल टेस्ट में वो आपका टाइपिंग, शॉर्ट हैंड वगैरह जो भी चीज़ें, और फिजिकल एग्ज़ाम में आपका कई में होता है, जैसे आपका वीडियो हो गया है ना, VPO हो गया, इनमें आपका फिजिकल भी एग्जामिनेशन होता है, ड्राइवर हो गए है ना, कई सारे पदों को कोई भर्ती कराता है अधीन सेवा चयन, तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। अब PRELIMINARY ELIGIBILITY TEST देखिए, आयोग द्वारा वर्ष में दो बार प्रारंभिक परीक्षा आयोजित कराया जाना प्रस्तावित है, मतलब छः छः महीने पे दो बार ये परीक्षा हो गई। इसमें आपका हाई स्कूल लेवल का जो है आएगा, मतलब एक तो आपका जनरल नॉलेज आएगा, करंट अफेयर्स आएगा, हिंदी और रीजनिंग है ना, मैथमेटिक्स, ये सारी चीज़ें आपके हाई स्कूल लेवल की आएंगी। और ये जो आपके जो इसमें PRELIMINARY TEST में जो आप नंबर प्राप्त करें परसेंट है, वो अगले तीन साल तक वैध रहेगा। और अगर आपको लगता है कि जो है आपके नंबर ठीक नहीं आए हैं तो सुधारने के लिए आप पुनः परीक्षा भी दे सकेंगे, है ना, क्योंकि साल में दो बार पीटी होगी तो आप पुनः परीक्षा भी इसकी दे सकते हैं। जो है अगले स्तर की मुख्य, अब देखिए ये चीज़ है, ये देखिए अगले स्तर की मुख्य परीक्षा, कौशल परीक्षा, शारीरिक परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट चयनित किए जाने तो अभ्यर्थी को वैध अवधि विगत तीन वर्ष में प्रारंभिक अर्हकारी परीक्षाओं में प्राप्त उच्चतम स्तर को मान्यता दी जाएगी। तो ये अगले तीन वर्ष, मतलब जो भी अगले तीन वर्ष के लिए वैध रहेगा उसमें जो है आपको मेंस एग्ज़ाम, जो भी मेंस एग्ज़ाम होगा किसी पद के लिए, या टाइपिंग वाइपिंग शॉर्ट हैंड वगैरह, या जो है कोई फिजिकल टेस्ट, तो उसके लिए आपको इसी जो आप पीटी में नंबर लाएंगे उसी को मतलब उसी को मानते हुए आपको उसमें शामिल किया जाएगा। अच्छा दोस्तों, इसमें एक चीज़ और है कि जो मतलब ये जो लोग आपके इसमें जो है आपको नंबर मिलेंगे वो आपको ये निजी क्षेत्र में भी ये उपलब्ध कराएगा आयोग। मतलब किसी अभ्यर्थी के शासकीय सेवा में चयन नहीं हो पाता तो उसे निजी क्षेत्र में सेवायोजन का सुलभ अवसर भी प्राप्त होगा। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। आपको एक जो है आ, कुछ प्राइवेट कंपनियां होती हैं जो लेना चाहती हैं लोगों को, है ना, तो उसके लिए भी ये अच्छा है। तो ये सारी चीज़ें, और ये जो आयोग जो कर रहा है इसके जो है अब कितना सफल रहता है ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा। अब यहाँ देखिए मुख्य परीक्षा, कौशल परीक्षा, शारीरिक परीक्षा, इसको ध्यान से देखिए। प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त स्कोर के आधार पर अभ्यर्थियों अगले स्तर की मुख्य परीक्षा आदि के लिए शॉर्ट लिस्ट चयनित किया जाएगा। इन परीक्षाओं का आयोजन संबंधित विभाग। अब देखिए बात यह है ना दोस्तों कि जैसे मान लिया आपका जूनियर असिस्टेंट का पेपर है तो इसमें क्या है आपका टाइपिंग भी मांगता है, प्लस ट्रिपल सी भी मांगता है, है ना, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब आपको मान लीजिए स्टेनो का पेपर है, स्टेनो का पेपर तो इसमें आपको शॉर्ट हैंड मांगता है, प्लस ट्रिपल सी भी मांगता है, है ना, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब चूँकि प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम में तो बहुत सारे लोग शामिल होंगे, कई लाख, कई लाखों में आदमी इसकी परीक्षा देंगे। अब क्या उसमें अकाउंट वाला भी दे रहा है पेपर, ट्रिपल सी वाला भी दे रहा है, वीडियो वाला भी दे रहा है, लोअर पीसीएस वाला भी दे रहा है, जूनियर असिस्टेंट वाला भी दे रहा है, समझ रहे हैं। तो इसमें इतना मतलब देखिए लेवल जो है इतना बढ़ गया PRELIMINARY TEST का, तो उसमें जो है अच्छा परसेंटाइल आना थोड़ा सा मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा टफ हो जाएगा आप लोगों के लिए, क्योंकि जो लेवल है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा पीईटी का, पीईटी का लेवल ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। तो इस ये जो लेवल फिर बढ़ जाएगा उसमें क्या है, फिर आपको देखिए उसी के पीईटी के हिसाब से ही आपको जो है मुख्य परीक्षा, कौशल परीक्षा, शारीरिक परीक्षा में बुलाया जाएगा। तो क्या है, कई परिस्थितियाँ ऐसी आ जाएँगी जब मतलब आपको बुला तो लिया गया, अब लेकिन क्या है कि उसमें कैंडिडेट अकाउंट्स वाले भी हैं, मतलब बी कॉम वाले भी हैं, ट्रिपल सी वाले, जूनियर असिस्टेंट स्टेनोग्राफर वाले भी हैं, वीडियो वगैरह वाले भी, लोअर पीसीएस तक वाले मतलब लेवल के लोग उसमें शामिल होंगे। तो क्या है कि पद जो है वो खाली रह जाने की संभावना हो जाएगी, मतलब पद खाली चलेंगे। मतलब एट द एंड क्या होगा कि जो है जूनियर असिस्टेंट, मान लीजिए जूनियर असिस्टेंट की भर्ती निकली, अब पीईटी में जो लोग अच्छा परसेंटाइल लाए थे उनमें से मान लिया पाँच हज़ार लोगों को बुला लिया गया। अब ज़रूरी तो नहीं कि पाँच हज़ार लोगों के पास ट्रिपल सी हो या ये लोग टाइपिंग जानते हों, तो इसमें आयोग कैसे इनको अलग-अलग करेगा, या तो फिर वेटिंग लिस्ट निकाले आयोग हर एग्ज़ाम में। अब इसमें क्या है कि भाई फिर जो आपका टाइम है किसी भर्ती को पूरी होने का वो बढ़ के बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जो है कि टाइम भी आपका बढ़ गया है ना। अब देखिए इसमें लिख रहा है किसी भी विज्ञापित पद हेतु आयोजित मुख्य परीक्षा के लिए शॉर्ट लिस्टिंग निर्धारित उदाहरण नाइन्टी परसेंट प्राप्त के आधार पर अथवा विज्ञापित के पंद्रह गुना, मतलब अगर सौ लोग हैं तो पंद्रह लोग, मतलब पंद्रह गुना इसके लोग बुलाए जाएँगे, मतलब पंद्रह सौ लोग ही आपका बुलाए जाएँगे। तो जो है इसमें थोड़ा पद के की खाली रह जाने की जो है संभावना उसमें बढ़ जाती है जो है। अच्छा, अब ये ऑनलाइन भी परीक्षा कराने पे भी जोर दे रहे हैं। आज आयोग ने भी एक जारी किया है कि जो है अब वो क्या करेंगे, ऑनलाइन पेपर कराएँगे और रिजल्ट जो है सात दिन में या दो दिन में ही घोषित कर देंगे। अब इसमें क्या है कि कब आप ऑब्जेक्शन कब लेंगे आंसर की पर, इसमें तो गलतियों की गुंजाइश और ज़्यादा बढ़ जाती है भाई, ऑब्जेक्शन आप लेने का टाइम ही नहीं देंगे। तो ये सब कैसे प्रैक्टिकल संभव है, ये जो है अब आयोग ही बताएगा कि ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकल कैसे हो सकती हैं जो है, है ना। अब देखिए यहाँ पे लिख जिन पद विशिष्ट व्यक्तियों कौशल जैसे टंकण, आशुलेखन, ड्राइविंग आदि, मैं बताया ना वो सारे पद होते हैं। आयोग द्वारा आयोजन करा जाए इन कौशल परीक्षाओं के लिए अभ्यर्थियों से उनकी द्वारा प्रारंभिक परसेंटाइल के आधार पर ही की जाएगी। अब या तो आवेदन में या तो कुछ ऐसा इसमें आयोग ये कर सकता है, जैसे मान लिया जूनियर असिस्टेंट का फॉर्म आया, पीटी आपने दे दी, जूनियर असिस्टेंट का फॉर्म आया, उसमें आयोग ने मेंस का या तो भरवाए फॉर्म, फिर से मेंस का फॉर्म भरा है, और जिनका पीटी में स्कोर, जो पीटी पास कर चुके हैं वो मेंस जूनियर असिस्टेंट का मेंस का फॉर्म भरें और उसमें बताएँ कि ये इसका जूनियर असिस्टेंट का फॉर्म देना चाहते हैं, उन्हीं लोगों को शॉर्ट लिस्ट किया जाए, तब तो ये जो है प्रोसेस जो है वो मतलब सफल हो पाएगा, नहीं तो ये प्रोसेस जो है वो फेल हो जाएगा, है ना। और देखने वाली बात ये है कि जो है आ, कैसे आयोग इस चीज़ों को प्रैक्टिकली करा पाता है और द्वितीय जो द्विस्तरीय या पर, परीक्षा प्रणाली है उसमें कैसे करता है। आयोग कह रहा है कि इससे समय, श्रम और धन की बचत होगी, है ना। और इससे आयोग क्या कह रहा है, साल में दो बार, दो बार ही आपका पीईटी आयोजित करेगा, मतलब छः छः महीने पे आपका आयोजित, और आप अब बार बार इसको दे सकते हैं। आप आपका अगर एक में नंबर नहीं आया, कम आया है, नाइन्टी परसेंट आया या एट्टी परसेंट, तो दूसरी बार आप उसको बढ़ा सकते हैं नाइन्टी टू, है ना, तो आप बार बार दे सकते हैं। तो ये अब दोस्तों देखने वाली चीज़ रहेगी कि इसको कैसे नो योर कैंडिडेट जो प्रक्रिया है इसको कैसे आयोग करते हैं, कैसे क्या करते हैं। आ, लेकिन आ, कुछ चीज़ें इसमें पॉजिटिव भी हो सकती हैं, कुछ निगेटिव भी हो सकती हैं। ये जब एक बार लागू की जगह ट्रायल बेसिस तभी पता चल पाएगा कि कैसे क्या रहता है। तो आप लोगों ने समय दिया दोस्तों, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया दोस्तों, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आपको ऐसी जानकारियाँ मिलती रहेंगी, यूपी ट्रिपल एस सी या लोक सेवा आयोग जो है जो भर्ती प्रक्रियाएँ चलती रहती हैं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। जो भी यूपी ट्रिपल एस सी के लोग दे रहे हैं, जो इस प्रक्रिया को समझ नहीं पाए, उनसे ये वीडियो ज़रूर जो है दोस्तों वो शेयर कर दें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।